देश और अपने प्रदेश की अन्य खबरों के लिए A&P News यूट्यूब चानल को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें जहां एक और प्रदेश के मुख्य मंत्री जो की अधितना अतने कार्यालों में तुम्रपान तक निशेद कर रखा है और जिला अधिकारियों को इस पर सक्ती से पालट करने के निर्देश भी दिये गए है वहीं दूसरी और कलेक्ट्रेट का नाजर नशे मिधुत मुख्य मंत्री के आदेश का खुले आम्धजिया उडाना देखिए इतना ही नहीं मिलने वालों से आभधरता करने पर भीवन नहीं चूप रही है तस्वीरों में आप देख रही हैं ये व्यक्ती जिला अधिकारी कार्याले के सामने नजारत के कार्या तहसीलदार राम कृष्ण शिर्वास्तव जो ऑफिस में शराब के नशे मिधुत है सित्या इतनी बच से बत्तर हैं कि अपनी सीट पर नाजर का बैटना तक मुश्किल हो गया है जिसे उसे बगल पड़े बेंच पर नटाना पड़ा नजारत के प्रशास्तिक अधिकारी राम कृष्ण शिर्वास्तव का ये गंदा खेल खुले आम कार्याले में चला करता है तहसीलदार ने कार्याले के में खाने में तबदील कर दिया है बदाया जा रहे कि तहसीलदार खुले आम कार्याले में ही शरापिया करता है उसकी दबंगा इतनी है कि किसी की हिम्मत नहीं कि उसके विरोध में बोलने के लिए वे कोई आगे आए सुभा तहसीलदार राम कृष्ण शिर्वास्तव अपने ओफिस में बैठा शराप के नशे में जूम रहा था तबी एक फरियादी किसी काम से उसके पास जा पहुचा जब फरियादी ने राम कृष्ण शिर्वास्तव से बात करनी चाही तो लड़खडाती अवाज में उसने उल्टा सीधा चवाब देने लगे फरियादी जब और नजी गया तो पाया की तहसीलदार के मूँ से शराप की दुरगंदा रही है और नशे में वे पूरी तरह से धुथ है नशे में धुद तहसीलदार से पूछा गया क्या शराप पी रखी है तो नाजर ने जवाब दिया कहा हाँ पी रखी है तू कौन होता है मुझ पर ऐसे सवाल उठाने वाला और मुझसे बात मत करो जब बात जिला अधिकारी संजे कुमार खत्री के संग्यान में आई तो उन्होंने गाट भेज कर तहसीलदार को बुलाया तो तहसीलदार ने कहा अभी वें लेटा हुआ है बात में आएगा जिसके बात तहसीलदार वहां से फरार हो गया जिसके बात मामला AGM के संग्यान में उन्हायत उन्होंने कहा कि मामलिकी जाचकर तैसीनदार पर आविश्रक कारवाही की जाएगी राइबरेली से रविंद्र सिंग की रिपोर्ट टाइबरेली राइब कर दिंद्र कर दो दोगै।